एक बार एक बूढी मा को उसके बेटे ने एक वृद्ध आश्रम में ले जाकर छोड़ा दिया इस मा का ये वही इकलोता बेटा था इल जिसके लिए इस मा ने जीवन भर संधर्श किया इस बेटे के लिए वो सब कुछ किया जो एक मा को करना चाहिए यामा कर सकती है और आज भी अपने बेटे को किसी भी तरह की परेशानी ना हो इसलिए आश्रम में रहने के लिए भी तयार हो गई वृद्ध आश्रम में रह रही मा हमेशा अपने बेटे को याद करती मगर बेटा केवल साल में एक बार उसको मिलने जाता या फिर फोन पर बात कर लेता बेटा जब अपनी बीमार मा के पास पहुँचा तब वह अपनी आखिरी सांसे गिन रही थी। बेटे ने अपनी मा की सारी बात सुनी और अपनी मा से पूछा इल आपने इतने साल यहाँ पर निकाल दिये पर आपने कभी भी यह बाते मुझसे नहीं कहीं और अब जब आपके पास टाइम नहीं बचा है तो अल तब आप यह सब कह रही है इल ऐसा क्यों माने बेटे को वाप देते हुए कहा उल बेटा मैंने गर्मी भूक और पीडा सहन कर ली लेकिन मुझे पता है जब तेरे बच्चे तुझे यहाँ पर छोड़ कर जाएंगे तब तु यह सब सहन नहीं कर पाएगा उल इसलिए तेरी सुविधा के लिए मैं तुझे यह सब लगाने के लिए क चाहते हैं कि आपके साथ अच्छा व्यवहार हो तो आपको भी दूसरों के साथ वैसा ही व्यवहार करना पड़ेगा